जहां एक तरफ कुछ राजे सरकारे लोगडाउन को बढ़ाने के पक्ष में एक हिंदर सरकार से सिफारिश कर रही है वहीं दूसरे तरफ गरी मजदूर तथा असहाई बने छोटे मोटे कल खार खानों में काम कर रहे मजदूर अपनी दो वक्त की रोटी के लिए परेशान और जदो जोहाद कर रहा है वहीं सी कर्म में उतर परदेश के सौनभदर जीले के रेनु कोट में हिंदाल को इंडरस्टिस लिम्टिड द्वारा लगातार कई वर्षों से ग्रामेन विकास विभाग कारेकरम के तहट कई कारेकरम चलाए जा रही है पिछडे ग्रामिनों को अलग अलग तरीके से समाज की मुख्यधारा में चोड़ने का कारिये हिंडाल को करती चलिया रही है आपको बता दे कि परधान मंत्रि द्वारा किये गई लोकडाउन में सबसे बड़ी मार इन दिहाडी मजदूरों वो मुठी बर अनास पैदा होने वाले पहाडों के बीच घीरे हुए मजबूर ग्रामिनों को पड़ी है यहां आपको बताते चले कि जब इनको किसी से दोवक्त की रोटी मिल जाती है तो यह ग्रामिन उन्हें भगवान से कम नहीं मानते हैं अपने ग्रामिन विकास कारेकरम को और विस्तार देते हुई हिंडाल को इंडरस्टिस लिम्टिट द्वारा बवनी ब्लॉक मियोरपूर के कुछ गाउं में जाकर लोगों को भारी संख्या में खाद्दे पदार्थ वित्रन किये गई इस दोरान हाद धुने के तोर तरीके से लेकर मास्क लगाने का धंग लोगों को बताया गया खास बात और देखे कि तमाम समासेवी संगठन लोगों में खाद्दे सामगरी का वित्रन अपनी जिम्मेदारी से मुह मोड लेते हैं वहीं लोगों को जीवन में लंबे समय तक काम आने वाले विवहारों को भी अपने जीवन में उतारने पर इस कारेकरम के तहत विशेश बल दिया जा रहा है सोन भदर से समाधाता पंकस सिंग की रिपॉर्ट से अपने उनका रहा है झाल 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 झाल